सो व्हाट्सअप गाइस, इस टाइप की रील्स जो होता है ना सैड वॉकिंग वाला, Instagram पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। अगर आपको इस टाइप की रील्स को बनाना है तो इस वाली वीडियो को बस आप शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिएगा। मैं 100% आप लोग को वैसा एडिटिंग सिखा दूंगा और ऐसा ट्यूटोरियल पूरे यूट्यूब पे आपको आज तक कहीं भी देखने को नहीं मिला होगा। और एक एक स्टेप में बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझाने वाला हूँ। आप अपनी वीडियो में स्लो मोशन कैसे ऐड करेंगे, ग्लो इफेक्ट कैसे ऐड करेंगे, जो सैड वाला लिरिक्स ऊपर लिख के आता वीडियो में ना, वो अपने वीडियो में कैसे ऐड करेंगे, एवरीथिंग एडिटिंग में सिखाने वाला हूं। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
उस टाइप की वीडियो को एडिट करने के लिए सबसे पहले आप लोग को क्या करना होगा, किसी भी वीपीएन को आप लोग ओपन कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे टर्बो वीपीएन ऐप को ओपन कर लेता हूँ। Then इस वाले वीपीएन को यहाँ से मैं टैप करके कनेक्ट कर लूँगा और आप लोग भी जो भी वीपीएन होगा उसे कनेक्ट कर लीजिएगा अपने फ़ोन के साथ। और कनेक्ट कर लेने के बाद आपका यहाँ पे पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा और सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल तरीके से इस वीडियो के अंदर आपका भाई बताएगा। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। Then यहाँ से हम लोग क्या करेंगे ना, capcut ऐप को यहाँ से ओपन कर लेंगे और जैसे ही आप लोग इस वाले ऐप को ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप लोग को न्यू प्रोजेक्ट के आइकन पे एक बारी ऐसे टैप करना होगा और टैप कर लेने के बाद आप लोग की गैलरी की सारी वीडियोज आप लोग के सामने शो हो जाएगा। तो जिस भी वीडियो को आप लोग को उस टाइप से ना सैड वॉकिंग वाले में एडिट करना है उस वीडियो को आप अपने गैलरी से सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिलहाल मैं अपने इस वाले वीडियो को सिलेक्ट करके और नीचे साइड में ऐड वाले आइकन पे टैप कर दूंगा और टैप कर लेने के बाद हम लोग का ये वीडियो capcut के टाइमलाइन पे आ जाएगा और इसी वीडियो को हम लोग एडिट करेंगे और सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल तरीके से इस वीडियो के अंदर आपका भाई बताएगा कि आप अपने वीडियो में स्लो मोशन कैसे ऐड करेंगे और आप अपने वीडियो में ग्लो इफेक्ट कैसे करेंगे, गाने का जो लिरिक्स होता है या साउंड का जो लिरिक्स होता है आप अपने वीडियो में कैसे ऐड करेंगे, मतलब कि एवरीथिंग एडिटिंग आपका भाई सिंपल तरीके से सिखाएगा। तो वीडियो को अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा। सबसे पहले आपको ऐसे स्क्रॉल करके और वीडियो के एंड में आना होगा। एंड में यहाँ पे capcut का लोगो मिल जाता है ब्लैक कलर का, तो इसे आप लोग को सिलेक्ट करना होगा और नीचे साइड में डिलीट के आइकन पे टैप करके डिलीट करना होगा। Then video के स्टार्टिंग में आएंगे, वीडियो के लेयर पे आप लोग को ऐसे टैप करना होगा और नीचे साइड में ऐसे स्क्रॉल करके आप लोग के सामने वॉल्यूम का आइकन मिलेगा। तो वॉल्यूम के आइकन पे टैप करके इसकी वॉल्यूम को यहाँ पे जीरो परसेंट करके और सिंपल से राइट क्लिक कर देंगे। Then इतना सारा काम कर लेने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, अपनी वीडियो की कटिंग करेंगे, क्योंकि वीडियो के अंदर जो भी फालतू वाला पार्ट होगा उसे काट के हम लोग डिलीट करेंगे ताकि हम लोग अच्छे तरीके से एडिटिंग को कर पाएँ। तो सबसे पहले वीडियो को यहाँ पे चलाएंगे।
यहाँ से हम लोगों ने देख सकते हैं हेडफोन मैंने लिया, तो यहाँ से मैंने हेडफोन को लगाया ना, तो यहाँ पे मैं रोक वीडियो को रोक लूँगा और रोक लेने के बाद नीचे साइड में मैं क्या करूँगा, स्प्लिट के आइकन पे टैप करूँगा और टैप कर लेने के बाद आगे का जो भी फालतू वाला पार्ट है उसे सेलेक्ट करूंगा और डिलीट के आइकन पे टैप करके इसे डिलीट कर दूंगा। Then again मैं अपनी वीडियो को चलाऊंगा और देखूंगा कि मुझे कहां तक अपनी वीडियो को मतलब रखना है, तो वहां तक आप भी अपनी वीडियो को रख लीजिएगा। फिलहाल मुझे यहाँ तक अपनी वीडियो को रखना है, यहाँ तक। तो मैं सिंपल से क्या करूंगा, यहाँ पे रोक लूंगा और रोक लेने के बाद नीचे साइड में अगेन मैं स्प्लिट के आइकन पे टैप कर दूंगा और लास्ट का ये जो फालतू वाला पार्ट है मैं इसे ऐसे सिलेक्ट करके और इसे यहाँ से डिलीट कर दूंगा। Then यहाँ पे हम लोग का केवल ये वाला फ्रेश वाला पार्ट बचेगा और इसी क्लिप को हम लोग एडिट करेंगे और इतना सिनेमेटिक तरीके से एडिट करेंगे ना कि कोई भी भाई इजी स्टेप में उस टाइप की वीडियो को एडिट कर लेगा। तो वीडियो को अच्छी तरीके से आप लोग देखिएगा। सबसे मेन काम गाइज इसमें ये होता है ना कि अगर आप अपने वीडियो को अच्छे तरीके से कलर ग्रेड कर लेते हैं तो वीडियो देखने में काफ़ी औसम लगेगा। तो उसी पे आपका भाई ज़्यादा फोकस किया कि कैसे आप अच्छे तरीके से कलर ग्रेडिंग करेंगे वीडियो का। लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, वीडियो के लेयर पे ऐसे टैप करेंगे और टैप कर लेने के बाद नीचे साइड में स्पीड के आइकन पे टैप कर देंगे और टैप कर लेने का बहुत ही नॉर्मल इसमें स्लो मोशन होता है, बहुत ही नॉर्मल। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे नॉर्मल वाले पे टैप कर देंगे और टैप कर लेने के बाद जो होता है इसकी स्पीड को हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे कम कर लेते हैं। मैं यहाँ पे कम करके 0.6x कर लेता हूँ। Then आप आपको जितना स्लो मोशन चाहिए यहाँ पे टैप कर लीजिएगा। Then कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग को राइट वाले आइकन पे यहाँ पे ऐसे टैप करना होगा। टैप कर लेने के बाद then यहाँ पे आपके वीडियो के अंदर ये देख सकते हैं स्लो मोशन भी ऐड हो जाएगा। तो ऐसे आप अपने वीडियो में स्लो मोशन भी ऐड कर लीजिएगा। बहुत ही आसान होता है इस टाइप के वीडियो में स्लो मोशन ऐड करना। लेकिन अगर आप अपने वीडियो को अच्छे तरीके से कलर ग्रेड नहीं कर पाते हैं तो आपका वीडियो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो वीडियो में कलर ग्रेड अच्छे तरीके से कैसे करेंगे ताकि आपके वीडियो के अंदर जो ग्लो इफेक्ट होता है ना वो अच्छे तरीके से निखर के आ पाए, तो उसका भी एडिटिंग आपका भाई बताएगा। तो वीडियो को अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा। वीडियो को कलर ग्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अपने वीडियो के लेयर पे ऐसे टैप करेंगे और टैप कर लेने के बाद नीचे साइड में आप लोग को ऐसे स्क्रॉल करना होगा और स्क्रॉल कर लेने के बाद आप लोग के सामने एक एडजस्ट वाला आइकन देखने को मिलेगा। तो एडजस्ट वाले आइकन पे आप लोग को ऐसे टैप करना होगा और टैप कर लेने के बाद सबसे पहले आपका भाई कर्व टूल का यूज करेगा, क्योंकि इसके बिना आप कलर ग्रेडिंग अच्छी तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो साइड में ऐसे आप लोग को स्क्रॉल करना होगा और कर लेने के बाद आप लोग के सामने एक ग्राफ्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ग्राफ्स वाले आइकन पे ऐसे टैप कीजिएगा और बहुत ही आसान तरीके से ये मैं आप लोग को समझा दूंगा। तो यहाँ पे अच्छी तरीके से वीडियो को देखिएगा। तो सबसे बीच में आप लोग को एक बारी ऐसे टैप करना होगा, then इसके ऊपर एक बारी ऐसे टैप करना होगा, then इसके नीचे भी एक बारी ऐसे टैप करना होगा। सिंपल से यहाँ पे मैं आप लोग को प्रोसेस समझाता हूँ। सबसे पहले गाइस आप लोग को क्या करना होगा ना, ये वाला जो डॉट है इसके ऊपर आप लोग को एक और डॉट को ऐसे क्रिएट करना होगा। Then आप वीडियो को अच्छे तरीके से यहाँ पे देख लीजिएगा और इस वाले डॉट को पकड़ के ऐसे आप लोग ऊपर खींचिएगा।
जैसे ही आप इसे ऊपर खींचिएगा तो आपके वीडियो के अंदर हाईलाइट वाला जो भी पार्ट होगा वो और ज़्यादा हाईलाइट हो जाएगा। सिंपल से इसे भी हम लोग पकड़ के यहाँ से ऐसे ऊपर खींचेंगे। ऊपर इसीलिए खींच रहे हैं ताकि गाइज ना जब हम लोग ग्लो इफेक्ट अपने वीडियो के अंदर ऐड करें तो वो काफ़ी अच्छे से ग्लो इफेक्ट दिखे कि हाँ मतलब ग्लो इफेक्ट आ रहा है। अगर आप ये मतलब अच्छे तरीके से ये सेटिंग नहीं करते हैं ना तो ग्लो इफेक्ट आपके वीडियो के अंदर अच्छे तरीके से ऐड नहीं हो पाएगा। इसलिए ये वाली सेटिंग को अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा। Then इस वाले डॉट को पकड़ के हम लोग थोड़ा सा ऐसे नीचे खींचेंगे ताकि हम लोग का वीडियो ना थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। तो इसे हम लोग थोड़ा सा ऐसे नीचे खींच देंगे और इस वाले डॉट को पकड़ के थोड़ा सा आप लोग को ऐसे ऊपर उठाना होगा। Then यहाँ पे ऊपर उठा लेने के बाद अब यहाँ से आफ्टर बिफोर वीडियो को देखिए ना, काफ़ी औसम हो चुका है ना यहाँ पे ही हम लोग का वीडियो। तो सिंपल से क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग बैक आएंगे और बैक आने के बाद सिंपल से यहाँ पे इसके बगल में एच एस एल के आइकन पे टैप करना होगा। एच एस एल के आइकन पे टैप कर लेने के बाद ग्रीन कलर को लेके इसकी सिचुएशन की वैल्यू आप इंक्रीज कर लीजिएगा। कर लेने के बाद थोड़ा सा इसमें सिनेमेटिक मतलब टोन को हम लोग ऐड करेंगे। तो उसके लिए आप लोग को क्या करना होगा, येलो कलर को लेके और इसकी ह्यू की वैल्यू हम लोग प्लस साइड में ऐसे छियालीस परसेंट कर देंगे। सिचुएशन की वैल्यू मैं थोड़ा सा यहाँ पे माइनस साइड में इकतीस परसेंट कर लेता हूँ। Then इतना सारा काम कर लेने के बाद अब आप लोग को कुछ भी नहीं करना होगा, बस वीडियो को अच्छी तरीके से आप लोग देखिएगा। यहाँ से बैक आना होगा और बैक आने के बाद आगे आइएगा। आगे आप लोग के सामने एक टेम्प का ऑप्शन मिलेगा, तो टेम्प वाले पे आके इसकी टेम्प की वैल्यू आप प्लस साइड में थोड़ा सा इंक्रीज करके इसे नौ या दस परसेंट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे दस परसेंट कर लेता हूँ। Then ऐसे मैं पीछे आऊँगा और पीछे आप लोग को आने के बाद इसकी सिचुएशन की वैल्यू प्लस साइड में यहाँ पे चार या पाँच परसेंट कर लीजिएगा। कॉन्ट्रास्ट पे आके कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू भी पाँच परसेंट कर लीजिएगा। Then यहाँ से आफ्टर बिफोर आप अपनी वीडियो को देख सकते हैं। सिंपल तरीके से इतना सारा काम कर लेने के बाद अब आप लोग को क्या करना होगा ना, एडजस्ट के बगल में एक फिल्टर का आइकन मिलेगा, तो फिल्टर वाले आइकन पे आप लोग को जाना होगा। यहाँ पे बहुत सारे आपको फिल्टर मिलेगा, लेकिन आपको क्या यूज करना होगा ना, ये वाला फिल्टर आप लोग देख सकते हैं ना, बर्लिन करके ये वाला फिल्टर है। तो इस वाले फिल्टर को लेके और इसकी जो ऑपोजिट होता ना, इसको आप इतना रखिएगा, बीस, बीस के करीब आप लोग रखिएगा। मैं यहाँ पे ट्वेंटी कर लेता हूँ, ट्वेंटी मैं इसे कर लेता हूँ। आप लोग इसे अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। अगर आपको कोई और भी अच्छा लगे तो यहाँ पे कर लीजिएगा। फिलहाल ये वाला जो होता है ना, बहुत ही अच्छा सिनेमेटिक टोन आपके वीडियो के अंदर ऐड कर देगा। तो इसको लेने के बाद सिंपल से यहाँ से राइट क्लिक कर दीजिएगा। Then आप लोग को इसके बाद कुछ भी नहीं करना होगा, सारी चीज़ें आपके वीडियो के अंदर ऐड हो जाएगा। Then इसके बाद आप लोग को ये काम एक करना है ना कि आप अपने वीडियो के अंदर ग्लो इफेक्ट अच्छे तरीके से कैसे ऐड करेंगे। तो ग्लो इफेक्ट आप अपने वीडियो में ऐड करने के लिए नीचे साइड में इफेक्ट के आइकन पे टैप करना होगा। वीडियो इफेक्ट पे आप लोग को टैप करना होगा। Then यहाँ से आप लोग को क्या करना होगा, ट्रेंडिंग वाले में ही ऐसे नीचे आना होगा और आप लोग के सामने कलर लेस फ्लैश का एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला, तो इस पे डबल टैप कर दीजिएगा। और जो भी सेटिंग आपका भाई यहाँ पे बताने वाला है उसे अच्छे तरीके से सेम आप लोग रखिएगा सेटिंग को, और रख लेने के बाद आपके वीडियो के अंदर ग्लो इफेक्ट भी काफ़ी सिंपल तरीके से ऐड हो जाएगा।
तो सिंपल से आप लोग को ऐसे नीचे आके इसकी स्पीड को ऐसे कम करके जीरो परसेंट कर देना होगा और इस थर्ड वाले नंबर को पकड़ के पूरा फुल कर देना होगा। और इसकी कलर को ना यहाँ से आप लोग जो भी कलर आपको यहाँ पे अच्छा लगे वो यहाँ से अप्लाई कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे 45 रख लेता हूँ और इसे आप 50 भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 48 कर लेता हूँ। Then यहाँ से आप लोग को इसकी रेंज को ना थोड़ा सा यहाँ पे कम करना होगा। इसकी रेंज को मैं 9 या 10 कर लेता हूँ। आपको जितना ग्लो इफेक्ट चाहिए यहाँ से ऐड कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे 10 कर लेता हूँ और इसकी ग्लो को मैं थोड़ा सा यहाँ पे कम करके इसे प्लस साइड में 47 कर लेता हूँ। Then ये सेटिंग कर लेने के बाद यहाँ से राइट क्लिक कीजिएगा और आपके वीडियो देख सकते हैं यहाँ पे ग्लो इफेक्ट नहीं है और यहाँ पे ग्लो इफेक्ट है। काफ़ी अच्छा हम लोग का वीडियो लग रहा है ना। तो नीचे वाले लेयर पे ऐसे टैप करके और इसको फैला के हम लोग पूरे वीडियो के बराबर कर देंगे। Then कर लेने के बाद अब आप लोग को यहाँ से बैक आना होगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपके वीडियो के अंदर ग्लो इफेक्ट भी ऐड हो चुका है, स्लो मोशन भी ऐड हो चुका है, सिनेमेटिक कलर ग्रेडिंग भी हो चुकी है। एक काम और आप लोग को करना होगा ना कि जो भी मतलब कोई भी एक अच्छा सा लाइन यहाँ पे लिखना होगा जिससे वीडियो देखने में काफ़ी ज़्यादा औसम लगे, तो उसके लिए नीचे साइड में आप लोग को टेक्स्ट वाले आइकन पे टैप करना होगा, ऐड टेक्स्ट के आइकन पे टैप करना होगा और यहाँ पे कुछ भी आप लोग को लिखना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे लाइन लिख देता हूँ और लाइन लिख लेने के बाद सिंपल से मैं इमोजी पे जाऊंगा और जो भी आप लोग को इमोजी अच्छा लगे यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। और नीचे साइड में आप लोग के सामने यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट मिलेंगे, जो भी आप लोग को यहाँ पे फॉन्ट अच्छा लगे यहाँ पे अप्लाई कर लीजिएगा। फिलहाल मुझे यहाँ पे एक फॉन्ट मिलता है, बहुत ही अच्छा मुझे लगता है, ये वाला फॉन्ट मुझे मिलता है, ये वाला काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैं इस वाले फ़ॉन्ट को लेके ऐसे छोटा कर दूंगा और ऐसे मैं इसे ऊपर रख दूंगा। यहाँ पे देख सकते जना नहीं रहा है ना, सिंपल से पता ही नहीं चल रहा फ़ॉन्ट का। तो हम लोग इसकी मतलब जो कलर को होता है इसको ब्लैक करेंगे। तो स्टाइल वाले में आएंगे और यहाँ पे फ़ॉन्ट की कलर को हम लोग यहाँ से ब्लैक करके और राइट क्लिक कर देंगे और इस फॉन्ट को पकड़ के हम लोग पूरा यहाँ पे बराबर कर देते हैं वीडियो के लेयर पे। Then यहाँ पे कर लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अब हम लोग की वीडियो देखने में काफ़ी औसम लग रहा है। अब यहाँ से सिंपल से आपके वीडियो के अंदर जो भी आइडियो को आप लोग को ऐड करना है यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। सिंपल से आइडियो को ऐड करने के लिए ऐड आइडियो के आइकन पे टैप कीजिएगा। टैप कर लेने के बाद यहाँ पे एक्सट्रैक्ट वाले पे आप लोग को टैप करना होगा और जिस भी वीडियो से आप लोग को आइडियो को लेना होगा उस वीडियो को आप अपने गैलरी से सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिलहाल मैं इसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और कर लेने के बाद सिंपल से मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट आइडियो के आइकन पे टैप कर दूंगा। Then tap कर लेने के बाद उस वीडियो का जो भी आइडियो होगा यहाँ पे आ जाएगा, देख सकते हैं। तो ऐसे करके आप अपने एक CINEMATIC Sad Walking वाली रील्स को एडिट कर पाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो आपका एडिटिंग कंप्लीट हो चुका है। तो वीडियो को फुल एचडी में सेव करने के लिए टेन एटी पी पे टैप करके ये वाली सेटिंग आप लोग रख लीजिएगा और एक्सपोर्ट के आइकन पे टैप करके अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिएगा। तो I hope guys आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.